सतना जिले के उचेहरा थाना अंतरगत अंतरवेदिया गाउं में हाइटेंशन टावर में आधा दर्जन किसान पावर ग्रिट कमपनी द्वारा मुआवजे की मांग को लेकर चड़ गए हैं। किसानों का आरोप है कि उनके खेत में टावर लगाए कई साल बीट के हैं पर अभी तक उन्हें मुआवजा नहीं दिया गया। ऐसे में किसानों का कहना है कि जब तक उन्हें लिखित आदेश नहीं मिलता वो टावर पर ही चड़े रहेंगे। दरसल ये वो किसान हैं जो पिछले दस वर्षों से मुआवजे की मांग पर अड़े हैं लेकिन इनकी समस्या का समाधान आज तक नहीं हो पाया। किसानों ने हाई कोर्ट का दर्वाजा खटखटाया और नियाले ने मुआवजे की दर्भी निर्धारित की इसके बावजूद समस्या का निदान आज तक नहीं हो पाया। ऐसे में एक बार फिर किसान पावर गृट से मुआवजे की मांग को लेकर टावर पर चड़कर धरना दे रहे हैं। इसके पहले भी इन गावों के किसान 15 दिन तक टावर में चड़कर प्रदर्शन करते रहे थे और जिला प्रशासन ने किसानों को भरोसा दिया था लेकिन समस्या का समाधान नहीं हो सका। कहीं न कहीं सहीदों के सपनों को ओजल कर रही है। एक दसक से न्याय मांगते मांगते आज हम इस स्थित का टावर में चड़ने को मजबूर हो गए हैं। जिसमें से आदवाशी किसान माता दिन रामात को टावर में चड़ने को मजबूर हो गए हैं। बारा लाख प्रती टावर तिन हजार रनिंग मीटर की तरफ से मुआपजा देने का प्रधान था। आठ साल हो गए टावर गड़े मेरी कोई सुनाई नहीं है। बारा लाग दर की टावर का तीन जार रुपिय मीटर की दर से तार का यत्ता मैं सुना अस बाठा भी टाहरन थक में। मेरे यहां कोई एक रुपए भी नहीं दिया है। मैं टावर में बार नहीं आंपने चला गएंने पके टावर मे! मैं नहीं एक घीन 않ता का दोें सथいます जान मैं यहां से गोश्बचन प्तावरावादू सपना तस्धीर उचहरा हुआ है बया हुआ हुआ है